आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बिहार में जो कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक के लिए शिक्षक बहाली हो रही है। इसमें खास बात यह है कि अब बीएड धारक अभ्यर्थी बिहार सरकार का जो नियम है, जो 17 दिसंबर को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इस नोटिफिकेशन को हाईकोर्ट में बीएड धारक अभ्यर्थी चैलेंज करेंगे। एक बड़ी खबर आपको बता दें, एनसीटीई और बिहार सरकार के गैजेट्स के द्वारा जब बीएड को वन टू फाइव में शामिल होने का समान अवसर दिया गया है, या फिर वन टू फाइव में जब बीएड धारक अभ्यर्थी को एनसीटीई के द्वारा और इसके अलावा बिहार सरकार के गैजेट्स के द्वारा ये निर्देश दिया गया है कि बीएड धारक अभ्यर्थी भी वन टू फाइव में शामिल हो सकते हैं। ऐसे में बिहार सरकार ने जो वरीयता की बात कही है, इसको बिहार के जो भी बीएड अभ्यर्थी है, वे पटना हाईकोर्ट में इस नोटिफिकेशन को चैलेंज करेंगे। जी हाँ, एक बड़ी खबर आप सभी अभ्यर्थियों को बता दें, यहाँ पर 17 दिसंबर 2019 को जो शिक्षा विभाग की तरफ से जो जो है आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि डीएलएड वाले को प्राथमिकता मिलेगी, इसको इस नोटिफिकेशन को बीएड धारक अभ्यर्थी हाईकोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं। से लेकर के पाँचवीं तक में लिए शिक्षक बनने के लिए जो मिनिमम योग्यता होनी चाहिए वो कम से कम जो है दो ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा इंटरमीडिएट में 50 प्रतिशत कम से कम मार्क्स होना चाहिए। इसके अलावा ये भी जो है एनसीटीई ने एक नया मानदंड तय किया है कि 50 प्रतिशत मार्क्स आप ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन में होना चाहिए और बीएड का डिग्री होना चाहिए। इसके बाद आप वन टू फाइव में टीचर बन सकते हैं। इसके अलावा पेपर वन अगर आप टीईटी की परीक्षा पास है तो आप जो है पेपर वन की जो है यानी कि कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक में शिक्षक बनने के लिए आप पूरी तरह से योग्य हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि जब हमारे पास कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक के लिए शिक्षक बनने की योग्यता पूरी तरह से है तो फिर और उन्हें सरकार ने भी दे दिया है और एनसीटीई ने भी दे दिया है, तो फिर सरकार ने जो अभी नोटिफिकेशन जारी किया है कि बी डीएलएड वाले को जो है प्राथमिकता दी जाएगी, वो किस आधार पर अभी सरकार ये नोटिफिकेशन जारी की है। सर आपको बता दें कि बीएड धारक अभ्यर्थी 17 दिसंबर को जो सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया है, वरीयता वाली लेटर को हाईकोर्ट में चैलेंज करेंगे। जी हाँ, आपको बता दें हाईकोर्ट में चैलेंज करेंगे वरीयता वाले लेटर। मेरा मानना है कि डीएलएड वालों का जो है वन टू फाइव में जन्मसिद्ध अधिकार है उसका। जी हाँ, वन टू फाइव तो डीएलएड वालों का जन्मसिद्ध अधिकार है ही, लेकिन आपको यहाँ पर बता दें जब एनसीटीई कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक में और बीएड जो है बिहार सरकार भी कक्षा एक से लेकर के पाँचवीं तक में बीएड धारक को शिक्षक बनने का मौका दिया है, तो वो वरीयता किस आधार पर दे रहे हैं। उनका कहना है कि यदि सरकार को वरीयता ही देना था तो वरीयता राज्य सरकार नोटिफिकेशन जब जारी हुआ था उसी समय दे देते, लेकिन सरकार ने अब औपबंधिक मेधा सूची जारी हो गया है, ऐसे में तब सरकार का यह नोटिफिकेशन पूरी तरह से गलत है। और 17 दिसंबर को जो नोटिफिकेशन शिक्षा विभाग ने जारी किया है, इस नोटिफिकेशन को हाईकोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं बिहार के जो भी बीएड धारक अभ्यर्थी। देखना यह है कि हाईकोर्ट में जब जनवरी में हाईकोर्ट खुलेगा तो अभ्यर्थी याचिका दायर करेंगे। आप सभी अभ्यर्थी जरूर से जरूर सहयोग करें इस अपडेट में। बस।